नमस्कार मैं 80 स्पाटक आप सभी का उश्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षाप्लस में UPP Constable का जो नोटिफिकेशन आया है एक तरह से वो एक तरह से टेंडर नोटिफिकेशन है 26,382 पोस्ट के लिए टेंडर निकाला गया कि कौन सी कमपनी जो है UPP Constable का वेकेंसी जो है उसे कंड़क कराएगी उसी के संदर में सबसे बच्चों की क्वैरी थी कि सर एज क्राइटेरिया क्या होने वाला है क्या इस बार EWS को रिलक्सेशन के बेसिस पर एज में भी रिलक्सेशन मिलेगा कि नहीं मिलेगा क्यूंकि इस से लेकर क्या हुआ था सासन को पत्र भेजा गया था कि जो EWS का रिजर्वेशन है 10% दिया जा रहा है तो उनके भी एज रिलक्सेशन में क्या किया जाए बिग काम किया जाए जैसे OBC है SCST है उनको सीट में तो रिजर्वेशन मिली दा है उनको एज में भी मिल दा है तो अब देखते हैं क्या होगा ठीक है तो अभी हम बात कर लेते हैं ऐज क्राइटेरिया में जो सबसे ज़्यादे बच्चों के सवाल है तो एज क्राइटेरिया में आप देखो मेर की जो एज चाहिए काने स्टेवल के लिए 18- 22 साल चाहिए किस के-किस के लिए OBC UR 18-22 कितने के लिए चाहिए UR के लिए एज जो होंगे आपके general category जो होंगे बाकी में आपको क्या मिलता है OBC, SC, ST है तो 5 साल की छूट मिलता है एज में मतलग आपका upper age कहां चला जाएगा 22, 5, 27 हो जाएगा ठीक है लेकिन अगर भूतपूर सैनिक है तो यहां 3 साल का आपको age relaxation मिलता है और home guard है तो 3 साल का मिलता है तो upper age हो जाएगा आपका 22, 23, 25 और इसके home guard वालों के लिए भी 25 हो जाएगा महिलाओ के लिए जो age है वह 18-25 होगा general के लिए ये general के लिए 18-25 होगा बड़ी बात है कि EWS को मिलेगा कि नहीं मिलेगा age relaxation ये पता चलेगा notification आने के बाद क्योंकि जो था सासन को इसके recording पत्र भेजा गया था कि भाईया आप इस पर अमल करिए देखते हैं अब क्या नेड़े सासन का होता है इसके बारे में अभी कुछ कहा नहीं जा सकता है ठीक है हो सकता है मिले भी हो सकता है ना भी मिल जाए ठीक है तो ये द्यान रखिएगा तो general का male 18-22 female 18-25 और relaxation ये ही है 5 साल 3 साल ठीक है OBC, SC, ST के लिए 5 साल relaxation है भूत्पूर्ण सैनिक 3 साल home guard के लिए 3 साल है physical standard की बात कर लिया जाए तो male में UR, OBC और SC के लिए जो height चाहिए क्या चाहिए जो height चाहिए आपका वो कितना होना चाहिए 166 cm होना चाहिए और ST के लिए अलग से है 160 cm होना चाहिए ठीक है female की बात किया जाए तो height जो होगा UR, OBC और SC के लिए जो height होगी वो 152 होना चाहिए और ST के लिए 147 और physical standard में इनके weight को लिया जाता है कि इनका 40 kg से कम वजन नहीं होना चाहिए 40 kg से जादे होना चाहिए 40 kg से कम नहीं होना चाहिए chest की बात करें तो male candidate में male candidate में UR, OBC और SC का chest होना चाहिए minimum 79 फूलाने के बाद 5 cm फूलना चाहिए तो 84 होना चाहिए ठीक है ST की थोड़ा कम रखी गई है 77 और फूलाने के बाद 82 होना चाहिए female में chest का कोई नहीं है PET की बात करें ठीक है मतलब एक तरह से आपका physical efficiency जो test होता है running जो होती है आपकी वो running क्या है 4.8 km आपको 25 मिनट में दोड़ना है और 2.4 km 14 मिनट में किसको दोड़ना है female को दोड़ना है यह ध्यान रखिएगा तो यह राख education qualification क्या होगा तो कुछ नहीं 10 प्लस 2 है ठीक है अगर education की बात करें तो कौन से बच्चे फॉर्म भन सकते हैं जो 10 प्लस 2 हो और इसके जो equivalent हो equivalent का मतलब हो गया कि आप अगर polytechnic की हो 10 के बात तभी भी आप क्या हो जाओगे eligible हो यह ध्यान रखना तो age you are candidate के लिए 18-22 है और female के लिए जो है वो 18-25 है ठीक है पिछली बार गेंसी में कुछ जो है आपको rates जो दारी के दायर किये थे उनको कुछ relation मिला था और इस बार यह कहा गया है कि EWS के लिए भी हो सकता है age relation मिले लेकिन वो notification आने के बात clear होगा चलिए इसी के साथ जो भी आपकी query होगी और जो बच्चे नए होंगे चैनल पर जरूर सब्सक्राइब करेगा आपका constable से according जो भी प्रस्ण होंगे वो प्रस्ण आप इस वीडियो के comment box में comment करेगा team पूरी कोसिस करेगी आपके सभी प्रस्णों का जवाब दिया जाए इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूँ आप सभी का बहुत बहुत दलनेवाद